नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे MIRZA INTERNATIONAL के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, क्योंकि आप देखते हैं स्टॉक में जो है अपर सर्किट लगा हुआ है और स्टॉक में जो है आपको आज जो है काफ़ी जो है बाइंग देखने को मिली। तो क्या यहाँ से आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए नहीं, और इसके जो रेड टेप के स्टॉक है वो कब आपको अलॉट होगी, क्योंकि काफ़ी लोगों को जो अलॉटमेंट हो चुकी है, आप जो है जिनको नहीं मिले अभी तक वो स्टॉक उन्हें कब अलॉटमेंट होगी, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। तो चलिए गाइस, स्टॉक का जो है एनालिसिस शुरू करते हैं। इस यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे MIRZA INTERNATIONAL के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको जो है आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कहाँ इस शेयर का जो है सपोर्ट बनेगा और कहाँ पे रेजिस्टेंस, और कब जो है रेड टेप के जो है स्टॉक लिस्ट होंगे, सारा हम आपके लिए क्लियर करेंगे और इसके फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें वो भी क्लियर करेंगे। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो आप देखते हैं 72% जो क्लोजली हेल्ड है और फ्री फ्लोट में जो है 27% है। तो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी जो है प्रमोटर्स ने अपने पास रखी है, म्यूचुअल फंड जो है इंस्टीट्यूट्स जो है उन्होंने अपने पास रखी है, और सिर्फ फ्री फ्लोट में जो है 27% है, जो काफ़ी कम क्वांटिटी है। तभी आप देख सकते हैं स्टॉक में कभी भी जो है अपर सर्किट लग जाता है और कभी भी लोअर सर्किट, सर्किट लग जाता है। तो ये one of the main reason है, क्योंकि स्टॉक की जो लिक्विडेशन है मार्केट में वो काफ़ी कम है, लिक्विडिटी काफ़ी कम है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टॉक्स जो है ओनरशिप में वो क्लोजली हेल्ड है by promoters and institute guys. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी की वैल्यूएशन, तो आप देख सकते हैं कंपनी की पी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है करेक्ट हुई है, क्योंकि आपको पता है स्टॉक में जो डीमर्जर हुआ है रेड टेप का, उस बिजनेस को कंपनी को जो है MIRZA INTERNATIONAL अपने अपने से डीमर्ज करके अलग से लिस्ट करना है, जिसकी वजह से आप देखते हैं इसकी वैल्यूएशन में काफ़ी हमें गिरावट देखने को मिली, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप उससे काफ़ी कम हुआ। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो कंपनी का जो है रेवेन्यू जो है पिछले कुछ क्वार्टर में गिरा है गाइस। नेट इनकम कंपनी की जो है स्टेबल ही रही और प्रॉफिट मार्जिन भी जो है थोड़े करेक्ट हुए गाइस। और ऊपर से जो रेड टेप का भी इनके इनसे डीमर्ज हुआ है, तो गाइस रेड टेप जो था इनके लिए 70% का जो है बिजनेस जो है जनरेट करता था। तो ये अब मैं आपको यही राय दूंगा, MIRZA INTERNATIONAL में आप उतनी बाइंग मत कीजिए, उससे अच्छा आप जो है रेड टेप पे बाइंग करिएगा। और आप लोग जिनके पास भी जो ये स्टॉक था डीमर्जर से पहले और जब स्टॉक डीमर्ज हुआ और आपके जो वैल्यूड जो वैल्यू आपने इन्वेस्टमेंट की लगाई थी, मतलब जितनी आपकी इन्वेस्टमेंट थी वो अगर आधी हो चुकी है तो आपको घबराने की बात नहीं है। इन्होंने 1.3 करोड़ इक्विटी शेयर अलॉट करा दिया और बाकी भी ये प्रोसेस के साथ जो अलॉटमेंट करा देंगे, तो आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। आज नहीं तो कल आपके डीमैट अकाउंट में जो है वो बाकी के जो भी शेयर थे रेड टेप के वो आ जाएंगे और आपके जितने पैसे लगे हुए थे वो वापस जो उतने ही वैल्यू में आपको अपने डीमैट अकाउंट में देखने को बा, बाद में मिल जाएंगे गाइस, तो आपने घबराना नहीं है। बाकी कंपनी का ग्रॉस प्रॉफिट एबिटा जो है नेट इनकम वो जो है एवरेज है गाइस, ठीक है गाइस, उतना ज़्यादा वो भी नहीं है यहाँ पे। और जो है कंपनी डिविडेंड अभी नहीं दे रही है और ऊपर से कंपनी का जो फाइनेंशियल है डेप्ट कम किया है कंपनी का, लेकिन फ्री कैश फ्लो और कैश इक्विवेलेंट्स भी कंपनी के जो है थोड़े हमें गिरते हुए दिखे। तो मैं आपको यही राय दूंगा as a long term investor जो है आप लोग इस शेयर में मत बैठिए। रेड टेप पे जो है इस, इससे ज़्यादा सही आपका रहेगा निवेश करना, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा जो है इसके लिए रेवेन्यू जनरेट करते हैं तकरीबन सेवेंटी परसेंट, तो वहाँ पे जो आपको ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी। बाकी फंडामेंटली MIRZA INTERNATIONAL जो एक अच्छी कंपनी है। तो चार्ट में हम आपको एक्सप्लेन करते हैं यहाँ पे क्या सेटअप बन रहा है गाइज। चार्ट पे जो है गाइज अब आपको एक्सप्लेन करते हैं यहाँ पे क्या सेटअप बन रहा है। तो आज आप देखते हैं कि अपर सर्किट जो है स्टॉक में लगा हुआ है, तो अभी भी जो चार्ट में सेटअप है वो थोड़ा नेगेटिव हमें लग रहा है। तो अभी मैं आपको यही राय दूंगा शेयर को जो है थोड़ा अवॉइड कीजिए और कोई भी पोजीशंस बनाने की इस टाइम शेयर में मत सोचिए, क्योंकि अभी यहाँ पे आपको ऐसे ही अपर सर्किट फिर लोअर सर्किट फिर जो कंसोलिडेशन फेज देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए जो है शेयर को आप थोड़ा अवॉइड कीजिए और यहाँ पे अभी कोई भी फ्रेश पोजीशंस बनाने की मत सोचिए। बाकी जो है स्टॉक में अभी थोड़ा हमें उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा गाइस। और अभी जो है इनकी रेड टेप स्टॉक की जो है वो भी अलॉटमेंट होनी है, काफ़ी लोगों को हो चुकी है और जिनको नहीं हो उन्हें भी काफ़ी जल्दी जो है अलॉटमेंट हो जाएगी। तो अभी के लिए मैं आपको यही राय दूंगा सेटअप में जो है गाइस इसमें अभी हमें थोड़ा जो है उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए जो है MIRZA INTERNATIONAL को थोड़ा अवॉइड कीजिए और अभी कोई भी फ्रेश पोजीशंस बनाने के बारे में मत सोचिए स्टॉक में, क्योंकि अभी जो है स्टॉक में आपको थोड़ी और ज़्यादा जो है सेलिंग देखने को मिल सकती है। अपर सर्किट के बाद फिर से लोअर सर्किट लग सकता है, तो थोड़ा जो है वॉलेटाइल आपको यहाँ पे सेशन देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए थोड़ा इस शेयर को अवॉइड कीजिए। तो गाइज़ ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइज़।